ओम शान्ती, सत्रा, तीन, दो हजार, एक्किस की साकार मुरली मीठे बच्चे, ज्यान सागर बाप द्वारा, तुम मास्तर ज्यान सागर बने हो, तुम्हें ज्यान का तीसरा नेत्र मिला है, इसलिए तुम हो त्रिनेत्री, त्रिकाल दर्शी और त्रिलो की नात प्रश्ण, विश्व की रुहानी सेवा, तुम बच्चों के सिवाए कोई नहीं कर सकता है, क्यों? उत्तर, क्योंकि तुम्हें ही सुप्रीम रूह से बाबा की शक्ती मिलती है, पहले तुम आत्माओं को सुप्रीम रूह द्वारा ज्यान का इंजेक्शन लगता है, जिससे तुम पाँच विकारों पर स्वयम भी विजय प्राप्त करते हो, और दूसरों को भी कराते हो, ऐस धारणा के लिए मुख्यसार पहला, बाब की श्रीमत पर भारत की सची सची रूहानी सेवा करनी है, सर्व शक्तीमान बाब से शक्ती ले, पाँच विकारों रूपी शत्रूओं पर विजय पानी है दूसरा, मनश्य से देवता बनने के लिए पवित्र जरूर बनना है, नौलेज को धारण कर काटों से फूल बनना और बनाना है वर्दान, श्रीमत द्वारा सदा खुशी वा हलकेपन का अनुभव करने वाले मनमत और परमत से मुक्त भव जिन बच्चों का हर कदम श्रीमत प्रमान है, उनका मन सदा संतोष्ट होगा मन में किसी भी प्रकार की हल चल नहीं होगी श्रीमत पर चलने से नाचरल खुशी रहेगी, हलकेपन का अनुभाव होगा इसलिए जब भी मन में हल चलो, जरा भी खुशी की परसेंटेज कम हो तो चेक करो, जरूर श्रीमत की अवग्या होगी इसलिए सुक्ष्म चेकिंग पर कर, मनमत और परमत से स्वयम को मुक्त कर लो स्लोगन बुद्धी रूपी विमान द्वारा, वतन में पहुँच कर, ज्यान सूरे की किर्णों का अनुभाव करना ही शक्तिशाली योग है ओम शान्ती आप द्रिष्टी योही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी योही दे ते रहो बाबा